नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel और आज हम देखेंगे ट्वेंटी थर्ड दिसंबर बुधवार को इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। पेज वन पर UPSC prelims और mains के लिए तो कुछ काम का नहीं, लेकिन मैं आज बात करना चाहूँगा इंटरव्यू की। UPSC के जो इंटरव्यू होते हैं, ऑफकोर्स उसमें अलग अलग प्रश्न पूछे जाएंगे आपके बायोडेटा के बारे में, एजुकेशन, हॉबीज़, कौन से स्टेट से आए हैं, national current affairs, international current affairs, graduation के बारे में, वर्क एक्सपीरियंस के बारे में वगैरह। अब ऐसा भी नहीं कि जो UPSC इंटरव्यू पैनल में बैठते हैं वो पूरा साल कोई डायरी बना के रखते हैं कि ये छोटी-छोटी घटना हुई थी उसके बारे में मैं एक साल बाद जब UPSC इंटरव्यू होने वाला है तब मैं पूछूंगा। तो यानी कि जो UPSC के मेंबर होते हैं वो जब प्रश्न पूछते हैं इंटरव्यू में तो पूरे साल की Current Affairs पूछेंगे तो वो ऐसे कि जो बहुत बड़े-बड़े समाचार हों, जैसे आत्मनिर्भर भारत या बैंकों में बैड लोन की समस्या या जीएसटी का कॉम्पेंसेशन। वो कुछ माइक्रोस्कोपिक इन्फॉर्मेशन जो आठ महीने पहले हुई थी वो अभी आपको इंटरव्यू में पूछे, ऐसा नहीं होता है। हावेवर जब इंटरव्यू शुरू होते हैं तो वो लोग भी न्यूज़पेपर ज़रा बारीकी से पढ़ना शुरू करते हैं। तो इंटरव्यू जब चल रहे हैं उसके तीन चार हफ्ते से जो चल रहा हो उसमें से कुछ माइक्रोस्कोपिक खबर भी आपको पूछी जा सकती है, खासकर अगर वो आपके स्टेट के साथ जुड़ी हुई हो तो। तो इस बात को देखते हुए क्या पेज वन पर इंटरव्यू के काम की कोई चीज़ है? भाई कल अगर आपका इंटरव्यू होता तो आज ये काम की चीज़ होती कि अगर आप जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं और जम्मू कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव के नतीजे आए, जहाँ पर जम्मू में बीजेपी को काफ़ी सीट मिली लेकिन कश्मीर में वो नहीं जीत पाए, वहाँ पर गुपकार अलायंस की जीत हुई। अभी prelims और mains में काम का नहीं, लेकिन मान लीजिए UPSC का इंटरव्यू होता और कल होता और अगर आप जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं तो आपको ये प्रश्न आ सकता कि क्या रिजल्ट आया और क्या माहौल है वगैरह, अदरवाइज not important. दूसरा, इसी लॉजिक पर करीब 28 साल पहले केरला में एक Sister Abhaya, उनकी हत्या हो गई थी और उसका केस चलते रहा चलते रहा चलते रहा करके अब उसका रिजल्ट आया। तो क्या ये प्रीलिम और mains में पर्सनली न्यूज़ काम का है? नहीं। लेकिन सपोज एक दो हफ्ते बाद ही UPSC इंटरव्यू है और उसके मेंबर ने भी ये न्यूज़ देखी हो तो उसके दिमाग में कोई विचार आया हो कि ये क्यों जस्टिस इतना धीरे होता है, तो वो आपको ऐसे कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं। तो वो तब की बात है, इसको देख के अभी कोई प्रश्न आएगा प्रीलिम mains में ऐसी डर में मत गुमा करो। जहाँ तक प्रश्न का जवाब है ट्वेंटी ईयर एट ईयर्स तक न्याय नहीं मिला तो क्या रिफॉर्म्स लेने चाहिए। पिछले दो वर्ष के Economic Survey ने जुडिशियल रिफॉर्म पे काफ़ी बात की है। जजों की संख्या बढ़ानी चाहिए, supreme court में जो वेकेशन लिए जाते हैं उसको कम करना चाहिए, और तीसरा कि supreme court में जो स्टाफ होता है, क्लरिकल स्टाफ, जो सब डेटा एंट्री करता है, समन्स जारी करता है, एविडेंस का डॉक्यूमेंटेशन करता है, वहाँ पर भी और बेहतर ट्रेनिंग और बेहतर रिक्रूटमेंट की ज़रूरत है। ई गवर्नेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह की मदद से ट्रैफिक के उल्लंघन वगैरह छोटे-छोटे केस का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ही निपटारा कर दो, ताकि जो ह्यूमन जज है वो प्रॉपर क्रिमिनल केस पे अटेंशन दे सके वगैरह वगैरह। तो ये जवाब रेडी हुआ।
बाकी ऐसी हर एक छोटी छोटी घटना को हम लोग लिख के बैठे अभी से कि इंटरव्यू में आएगा वो काम का नहीं। अगर जब आपका इंटरव्यू उसके समझिए तीन चार हफ्ते पहले से क्या माइक्रोस्कोपिक घटनाएं चले तो नज़र रखनी चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई कैंडिडेट केरला से आ रहा है तो हो सकता है उसको सीधा यही पूछे अगर उसने न्यूज़ में अभी देखा हो कि हाँ वो Sister Abhaya के केस में क्या हुआ, फिर उसमें से कुछ को और याद आए वो हदिया के केस में क्या हुआ था, फिर तीसरा कुछ और आए केरला में वो हथनी को क्यों पाइनएप्पल खिला के मार दिया था, करके ऐसे अलग अलग न्यूज़ चलते रहते। तो थोड़ा बहुत नज़र रहनी चाहिए, इसमें से मैं कोई ज़ोरदार नोट्स बना दूँ और वो सब अप्रोच, don't waste time. यानी आज हमने क्या सीखा, इंटरव्यू के तीन चार हफ्ते पहले से माइक्रोस्कोपिक इन्फॉर्मेशन छोटे छोटे खबरों पर नज़र होनी चाहिए, अभी से इन सब में बहुत दिमाग नहीं लगाना चाहिए। एक और चीज़, क्योंकि अब prelims को सिर्फ छः महीने ही बचे हैं तो स्वाभाविक है न्यूज़पेपर में कोचिंग एडवर्टाइजमेंट की संख्या बढ़ने लगेगी। पेज वन पर आज बॉटम कॉर्नर पे एक बड़ा विज्ञापन है बड़े कोचिंग क्लास का कि all India prelim test series और all India mains test series शुरू हो रही है। कई विद्यार्थियों ने कमेंट्स में पहले भी मुझे प्रश्न पूछे हैं कि टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी चाहिए कि नहीं, तो उसका भी मैं आज जवाब देना चाहूँगा। घर में जब पहली बार बच्चा पैदा होता है तब पाएंगे माँ बाप बहुत खुश हो जाते हैं और बच्चे के लिए बहुत सारे खिलौने, बहुत सारे कपड़े खरीद लेते हैं। फिर पता चलता है बच्चा इतने तो खिलौने खेलता ही नहीं और इतने कपड़ों की तो उसको ज़रूरत ही नहीं थी। यही चीज़ होती है फर्स्ट अटैम्प्ट वालों के साथ कि वो शुरू शुरू में बहुत मौज में आके बहुत सारी किताबें और बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ और ये वो फला ढिमका सब्सक्राइब कर लेते हैं। पहला तो आप प्रश्न पूछिए कि मैं ये जो खिलौना खरीद रहा हूँ क्या उसको खेलने के लिए मेरे पास पर्याप्त समय है, do I have sufficient time. तो पता चले General Studies का जितना सिलेबस है और जिन लोगों ने अभी अभी तैयारी शुरू की है वो ऐसी फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ का मैक्सिमम फ़ायदा उठा ही नहीं सकते, क्योंकि उसमें से ज़्यादातर प्रश्न तो उसको बाउंसर ही जाएंगे, पता ही नहीं होगा ये मुद्दा कौन सा है, कौन सी किताब में इसका जवाब है वगैरह। सिमिलरली जो mains टेस्ट सीरीज़ की बात होती है, भाई mains का कोई भी सब्जेक्ट ढंग से आपने पूरी पढ़ाई की हो तो आप कुछ Answer Writing कर सकते हैं। उसी तरह ऑप्शनल सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज़, कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट उठाओ कम से कम चार से छः महीने की वो तैयारी मांगता है। ऑफकोर्स आजकल सोशल मीडिया में फेमस होने के लिए टॉपर्स तो कुछ भी बकते रहते हैं कि दो महीने में ख़त्म कर दिया था। भाई UPSC का नोटिफिकेशन पढ़ो, ऑप्शनल सब्जेक्ट का सिलेबस UPSC बोलता है कि बैचलर ऑफ आर्ट्स और मास्टर्स ऑफ आर्ट्स यानी एमए, इन दोनों के बीच के लेवल का है, बीए और एमए के बीच। तो उसके लिए समझो बीए तीन साल का होता है, एमए पाँच साल का होता है, इतनी सारी पढ़ाई आपने करनी है तो कम से कम ढंग से और वो भी और अपने विषय में बेस्ट दिखना है तभी जाके इंटरव्यू कॉल तक पहुंच सके, तो वो कोई दो तीन महीने में हो नहीं सकता, उसका बार बार रिवीजन भी करना पड़ता है, बहुत सारी किताबें भी देखनी पड़ती हैं। तो अभी से आप मान लीजिए ऑप्शनल सब्जेक्ट का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करते हैं, चार महीने तो आपको पहले वो पढ़ाई ख़त्म करने में लग जाएंगे और तब तक तो prelims करीब आ रही है तो आपका ध्यान भटक जाएगा, नहीं अब तो मैं प्रीलिम की टेस्ट सीरीज़ करता हूँ, तो जो आपने ये ऑप्शनल सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज़ उसका तो आप बेस्ट वैल्यू फॉर मनी निकाल ही नहीं पाएंगे। So that is also not advisable. पहले मतलब क्या करना चाहिए, सिलेबस ख़त्म करो। ये कैट की परीक्षा नहीं है या बैंक की परीक्षा नहीं कि जहाँ पर आप सिर्फ थोड़े मैथमेटिक्स फार्मूला तैयार कर ली और फिर प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। यहाँ पर सबसे पहले थियरी बहुत सारी तैयार करनी पड़ती है, फिर ये करना है। दूसरी बात, टेस्ट सीरीज़ के नाम पर सभी बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट अपना मार्केटिंग एडवर्टाइजमेंट करने के लिए समझो साल में पाँच टेस्ट सीरीज़ तो फ्री में ही दे देते हैं, कोई भी इंस्टीट्यूट हो। तो ऐसे ही फ्री वाले चीज़ों को आप यूज़ करें, उसमें से भी बहुत सारी आपको चीज़ें मिल जाती हैं प्रैक्टिस के लिए। पुराने टॉपिक वाइज पेपर करिए, उसमें से भी बहुत कुछ मिल जाता है। तो बाकी सब गया बाढ़ में और test series is the main thing. ऐसा अब धीरे धीरे माहौल बनेगा, उसमें आप पहले बचिए। My advice is first of all you finish the syllabus properly. हाँ तो अब बात करें ट्वेंटी थर्ड दिसंबर, पेज वन पे कुछ नहीं, सिवाय के अगले तीन हफ्ते में इंटरव्यू होता अपना, तो जम्मू कश्मीर का ये चुनाव और ये केरला में नर्स की हत्या का अट्ठाईस साल बाद न्याय, वो हम पढ़ते, वरना कुछ काम का नहीं। बाकी सब वही किसान और कोरोना चल रहा है जो एग्जाम में अभी काम का नहीं। पेज टू पे चले, अनुसंधान काम का नहीं। Page three state specific news काम के नहीं। Page four state specific news में ऑनियन प्राइस की बात है। आप जानते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी में बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी, जिसके चलते ऑनियन की प्याज की फसल बर्बाद हो गई थी, तो उसका सप्लाई यानी आपूर्ति कम हो गई, तो स्वाभाविक है उसमें महंगाई Inflation बढ़ गया। तो भारत सरकार ने सितंबर महीने से प्याज के निर्यात यानी एक्सपोर्ट पर पाबंदी यानी रिस्ट्रिक्शन लगा दिए थे, ताकि लोकल मार्केट में ऑनियन की सप्लाई बढ़े। भारत का ऑनियन इजिप्ट को नहीं बेचना है, भारत में ही रखो ताकि इधर अपने लोगों को खाने को मिले, तो सस्ता हो सके। हालांकि उसके बाद जो सेकंड क्रॉपिंग साइकिल हुई होगी, जिसके चलते अभी और अतिरिक्त प्याज पैदा होके वापस बिकने को आ रहे हैं दिसंबर महीने में, तो पता चला ज़रूरत से ज़्यादा सप्लाई अब बढ़ गया है, जिसके चलते किसान को हार्डली दस पंद्रह रुपये प्रति किलो ही मिल रहा है। इसलिए सब फार्मर्स डिमांड कर रहे हैं कि जो एक्सपोर्ट पे आपने प्रतिबंध लगाया है उसको आप वापस लिफ्ट कर दो ताकि हमारा माल बाहर जा सके और हमें कुछ उसमें से ढंग का पैसा मिले। ये भी हर साल की रामायण है और Economic Survey ने भी पहले कई बार कहा है कि एक प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए जिसकी मदद से ऑनियन के ये जो फार्मर्स हैं उनको एक प्राइस सिग्नल मिले कि पूरे साल हमने क्या करना है। ये नहीं कि बस अचानक से महंगाई बढ़ी तो सरकार एक्सपोर्ट के रिस्ट्रिक्शन डालना शुरू करे। पेज फाइव सरकारी विज्ञापन। सरकारी विज्ञापन में वेस्टर्न रेलवेज़ उसके राजकोट डिवीज़न में डॉक्टर्स की वॉक इन इंटरव्यू है, जिसको नौकरी चाहिए सात तारीख जनवरी को वॉक इन जाके इंटरव्यू दे सकते हैं। पेज सिक्स राशि भविष्य कुछ काम का नहीं। पेज सेवन भारत में इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल छठी बार आयोजित हो रहा है, कोरोना के चलते वर्चुअल मोड में आयोजित हो रहा है। उसमें प्राइम मिनिस्टर ने कुछ स्पीच दी। स्पीच में जानने लायक मुद्दे ये थे कि साइंस का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स सतत विकास लक्ष्यों में बहुत ज़्यादा महत्व है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स मतलब यूनाइटेड नेशंस ने जो जारी किए हैं, करीब वन सेवन सत्रह गोल हैं और उसके एसोसिएटेड वन सिक्सटी नाइन टारगेट है, मतलब वही सब गरीबी निवारण, भुखमरी निवारण, महिला सशक्तिकरण वगैरह। हाँ तो इसमें साइंस का महत्व क्या है भाई? साइंस होगा तो ही तो कोरोना की वैक्सीन बनेगी, तो हेल्थ में महत्व है। पानी की किल्लत, वाटर स्कारसिटी में भी महत्व है। जैसे साइंस के द्वारा डीआरडीओ ने कुछ ऐसे टॉयलेट्स का इजाद किया जिसमें कम पानी चाहिए और उसका बैक्टीरिया ही मलमूत्र का विघटन कर दे, ऐसी चीज़। हाँ तो वाटर स्कारसिटी से भी लड़ सकते हैं। उत्तर कुछ वाटर रिसाइकलिंग के सॉल्यूशन बना सकते हैं। फूड सिक्योरिटी में महत्व है ताकि नए हाइब्रिड वैरायटी ऑफ क्रॉप्स बनाए जिससे और खाद्यान्न उत्पादन बढ़े। पॉल्यूशन में भी उसी तरह महत्व है कि ये भारत स्टेज एमिशन नॉर्म है, उसमें और बेहतर किस्म के पेट्रोल डीजल के इंजन बनाए जिसमें पॉल्यूशन कम होता हो, ऐसे इलेक्ट्रिक कार बनाए जिसमें बैटरी लंबी चलती हो, वगैरह वगैरह। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि साइंस का वैसे तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में काफ़ी महत्व, लेकिन नौजवानों को आजकल साइंस की नौकरी पसंद नहीं है। So the challenge is to retain youth in science. उसके लिए सरकार क्या कदम उठा रही है? प्रतिभावान विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप दी जाती है, बाहर से भी अच्छे फॉरेन फैकल्टी भारत में पढ़ाने के लिए उसकी कुछ योजनाएं हैं। फिर हैकाथॉन्स, हैकाथॉन मतलब हैकिंग करना ऐसा नहीं, लेकिन आपको समय दिया जाए कि अगले पाँच घंटे में या चौबीस घंटे में आप कुछ नया इनोवेटिव सॉल्यूशन ला के दो जिससे कोई पब्लिक वेलफेयर का प्रोजेक्ट बन सके। तो एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा ऐसे स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन का भी आयोजन होता है वगैरह वगैरह। हाँ, तो नज़र रहनी चाहिए इधर उधर जब भी हमने निबंध में लिखना हो हम लिख पाए। पेज सेवन पर इंटरनेशनल रिलेशन के कुछ समाचार। अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने उनके देश के अलग अलग मिलिट्री के मेडल होते हैं, जैसे medal of honour, purple heart, ऐसा ही एक मेडल होता है legion of merit degree chief commander. उन्होंने भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के प्राइम मिनिस्टर्स को ये मेडल दिया है, एक तरह से ये दिखाने के लिए कि जो हमने 2017 में क्वाड्रिलेटरल ग्रुपिंग या क्वाड बनाया था, जिसमें ये अमेरिका, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया थे, उन सब पार्टनर्स की मैं बहुत कदर करता हूँ और उनको मिलिट्री का ये एक बहुत बड़ा सम्मान देता हूँ, ताकि चीन के सामने मतलब और मजबूत किया जा सके। प्राइम मिनिस्टर मोदी ये अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय नहीं हैं, उनसे पहले भी फील्ड मार्शल के एम करियप्पा और जनरल एस एम श्री नागेश को ये अवार्ड मिल चुका है। खैर, तो पर्सन इन न्यूज़ में भी काम का है और mains paper two international relation जब आप लिख रहे हो क्वाड्रिलेटरल ग्रुपिंग या अमेरिका और इंडिया के रिश्ते, तो ये चीज़ को कोट कर सकते। इसके अलावा पेज सेवन पर जो इंटरनेशनल समाचार है वो अपने कुछ काम के नहीं। भारत के डिफेंस मिनिस्टर ने जापान के डिफेंस मिनिस्टर के साथ कुछ चर्चा की, ऐसा नहीं कुछ बहुत बड़ी एग्रीमेंट निकल के आए या बहुत बड़ा कोई मिसाइल या टैंक या गोला बारूद खरीद रहे हो तो तैयार करना चाहिए। पाकिस्तान का एक प्रदेश है बलूचिस्तान, जो पाकिस्तान से अलग अपनी आज़ादी चाहता है, और उसके एक एक्टिविस्ट करीमा मेहराब की टोरंटो में मृत्यु हो गई या हत्या हो गई, ऐसा कुछ चल रहा है। दुखद समाचार, लेकिन ऐसी जेम्स बॉन्ड टाइप की चीज़ें नहीं पूछी जाती है। Don't waste time in this. Page eight पे चले, कॉलम्स। कॉलम्स में आज कुछ भी काम का नहीं है। एक तो है कि वो इंग्लैंड में नया वायरस म्यूटेशन पाया गया, उस पर लंबी चौड़ी बात काम की नहीं। इलेक्ट्रिसिटी कंपनियों पर केंद्र सरकार ने नए रूल्स डाले हैं कि ग्राहक को ट्वेंटी फोर बाई सेवन इलेक्ट्रिसिटी मिले, उसकी कंप्लेन का निवारण हो वगैरह, वो भी कुछ काम का नहीं। मतलब एक लाइन में पता होना चाहिए पावर मिनिस्ट्री के रूल्स, इतनी लंबी चौड़ी उसकी कुछ काम की नहीं। फिर शायद बीजेपी में कोई नेता थे और उनकी वाइफ ने टीएमसी या कोई दूसरी पार्टी ज्वाइन कर दी, तो ये नेता बोल रहे हैं कि मैं अपनी वाइफ को डाइवोर्स दे दूंगा, उसकी कॉलम कुछ काम का नहीं। बड़े कॉलम्स में वही किसान के बारे में कॉलम है और अमरीकी पोल के बारे में, इलेक्शन के बारे में कॉलम है, कुछ काम के नहीं। पेज नाइन पे चले, पेज नाइन पे तीन कॉलम, उसमें किसान के बारे में वो वही सब पुरानी बोल बच्चन काम की नहीं। दूसरा कॉलम है टीएमसी कांग्रेस बीजेपी तूतू मेमो के बारे में कुछ काम का नहीं एग्जाम में। तीसरा कॉलम श्याम सरन, जो कि एक फॉरेन सेक्रेटरी थे पहले, विदेश सचिव, उन्होंने भी न्यू लीग ऑफ नेशंस वगैरह की बात की है, लेकिन पूरी कॉलम में बहुत जोरदार एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मिलता नहीं, सिवाय के तीन चार मुद्दे की। ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर, भविष्य का ये जो विश्व है उसमें आपको क्या समस्याएं दिखती हैं। एक समस्या है पेंडेमिक, महामारी, और उसके चलते जो भी Economy में प्रॉब्लम्स आए वगैरह। दूसरा है रैपिड टेक्नोलॉजिकल चेंज, जिसके चलते ये गूगल, अमेजॉन, फेसबुक जैसी मल्टीनेशनल कंपनियों का वर्चस्व बढ़ रहा है। चुनाव में भी दखल देते हैं, Economy में भी दखल देते हैं, टैक्स भी नहीं भरते हैं, वो सब प्रॉब्लम्स। साइबर सिक्योरिटी का मामला, स्पेस सिक्योरिटी का मामला, climate change, poverty, hunger, radicalisation, weapon race, even weaponisation of economy. अर्थतंत्र को भी आप हथियार बना सकते हैं क्या? जवाब है हाँ। जैसे अमेरिका, यूरोपियन यूनियन भारत से जाने वाले सामान पर ज़्यादा टैक्स लगा देते हैं ताकि उनके लोकल प्रोड्यूसर्स प्रोटेक्ट हो जाए और हमारी एक्सपोर्ट्स को नुकसान हो, तो ये क्या हथियार बना दिया। प्रोटेक्शनिज्म, संरक्षणवाद एक हथियार है। उसी तरह चीन जो one belt one road policy के अंतर्गत बहुत सारे छोटे-छोटे देशों को इंफ्रास्ट्रक्चर के लोन देता है और फिर उनको अपना गुलाम कर देता है। जैसे चीन ने पाकिस्तान को चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के नाम पे इतना कर्जा दे के डुबो दिया है कि पाकिस्तान अब बस चीन जो कहे वही हम करेंगे, उस टाइप की सिचुएशन। तो ये भी क्या है, Economy के द्वारा वेपनाइजेशन किया गया। तो ये सब चिंता के विषय हैं। तो ये था पेज नाइन, मतलब कॉलम में कोई बहुत नई चीज़ जानने लायक नहीं। फिर हम चले पेज टेन, उसमें वही केरला में Sister Abhaya मर्डर केस की पूरी बॉल बाय बॉल कमेंट्री जो अब काम की नहीं। पेज इलेवन एक्सप्लेन सीरीज, एक लामा नाम का जानवर जो कि ऊँट जैसा दिखता है, साउथ अमेरिका में शायद पाया जाता है। अमेरिका के साइंटिस्ट ने उसमें कुछ एंटीबॉडी डेवलप की जिससे कोरोना की दवाई बन सकती है, और ये ऐसा जो लामा है उसका नाम है कोरमैक। मैंने आपको आगे भी एक बार बताया था, सोशल मीडिया में फेमस हो जाए ऐसे जानवरों के बारे में कि पाकिस्तान से वो हाथी जो ले गए किसी और देश में उसका नाम क्या था, या बहुत टाइम पहले कुछ उरांगुटान का आया था उसका क्या था, या एक कछुआ था उसका क्या था। भाई सोशल मीडिया में ऐसे फेमस हो जाए जो जानवर, उसका कोई UPSC में एमसीक्यू बनता नहीं। Don't waste time like that. दूसरी एक्सप्लेन सीरीज है नेपाल में पॉलिटिकल क्राइसिस कि उनके प्राइम मिनिस्टर के पी ओली और फिर एक दूसरे नेता हैं पुष्प कमल प्रचंड धमाल, तो इनकी क्या तू तू मैं में चल रही है। अगेन not important, क्योंकि वो सात सालों से ही उनका वही चल रहा है। हालांकि मान लीजिए तीन हफ्ते बाद आपका इंटरव्यू हो तो थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि मुद्दा क्या है, बाकी इसमें से सीधा कोई बहुत बड़ा प्रश्न बन जाए फॉर prelims और mains जमता नहीं। भारत और नेपाल के रिश्तों के बारे में पूछा जाए, आप हवा में ही बोल बच्चन कर सकते हैं कि कैसे वहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की ज़रूरत है ताकि वो चीन के सामने बफर अपने भारत के लिए बने, और सारे बोल बच्चन जो आप धीरे धीरे पढ़ेंगे आपके पास आ जाएंगे। पेज इलेवन एक्सप्लेन सीरीज़ में फिर जीएसटी के नकली इनवॉइस बनाकर कैसे फ्रॉड किया जाता है इनपुट टैक्स क्रेडिट में, वो सब समझाया गया है।
मोडस ऑपरेंडी, कांड कैसे किया जाए, वो UPSC में नहीं पूछते, डोंट वेस्ट टाइम. और वैसे भी अगर आप इंडियन रेवेन्यू सर्विस आईआरएस में सिलेक्ट होंगे तो वो आपको ट्रेनिंग के दौरान सिखाएंगे कि कांड कैसे होते हैं और उसको कैसे डिटेक्ट करें। आपको कोई प्रीलिम में, mains में या इंटरव्यू में ऐसा पूछने नहीं वाला कि मुझे कागज़ पे चित्र बना के दिखाओ कैसे वो सर्कुलर ट्रेडिंग का कांड होता है। आपको सिवाय कि बहुत खींच के आपने बीकॉम किया है, एमकॉम किया है, चार्टर्ड अकाउंटेंट किया है तो हो सकता है प्रश्न, अदरवाइज नो। एक्सप्लेन सीरीज में तीसरे समाचार हैं ग्रेट कॉन्जुगेशन। ग्रेट कॉन्जुगेशन मतलब दो प्लानेट एक दूसरे के बहुत करीब आ जाए, जैसा कि जुपिटर और सैटर्न के साथ हुआ, उसके बारे में एक समाचार। दो तीन लाइन में सब पता होना चाहिए प्रीलिम एमसीक्यू के लिए। बाकी इसने तो करीब 400 वर्ड्स की पूरी एक्सप्लेन सीरीज बनाई, इतना काम का नहीं। पेज 12 इंटरनेशनल समाचार। मित्रों, UPSC mains पेपर 2 में एक मुद्दा है कंपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब भारत का संविधान और दूसरे अलग-अलग देशों का संविधान। तो हमारे संविधान में आप जानते हैं धर्मनिरपेक्षता, किसी एक धर्म को महत्व नहीं दिया जाएगा, जिक्र नहीं किया जाएगा। उसके सामने Israel में मुद्दा क्या है, 2018 में उन्होंने कुछ कानून बनाया जिसमें ऐसा लिखा है, Israel is the nation state of Jewish people, Israel यहूदियों का देश है, ऐसा उन्होंने कानून में ही लिख दिया। तो स्वाभाविक है वहाँ पर जो पैलेस्टाइन अरब मुस्लिम माइनॉरिटी है, अल्पसंख्यक है, उनको मज़ा नहीं आएगा, तो उन्होंने supreme court में उस चीज़ को चैलेंज किया है। कंपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशन में रशियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो आप जानते हैं प्रेसिडेंट पुतिन और उनका टशन है कि रोक सको तो रोक लो, मैं तो अपनी मर्जी से करूँगा। तो पहला तो उन्होंने ऐसा सुधार किया कॉन्स्टिट्यूशन में कि बार बार उन्होंने अपनी प्रेसिडेंशियल टर्म्स को एक्सटेंड करते रहे कि एक आदमी कितने बार वो प्रेसिडेंट बन सकता है। दूसरा उन्होंने ऐसा सुधार किया है कि प्रेसिडेंट का कार्यकाल समाप्त भी हो जाए तो उसके बाद उस पर या शायद उसकी फैमिली पर भी कोई कोर्ट के केस मुकदमे नहीं चल सकते। और अभी एक तीसरा रिफॉर्म लेके आए हैं कि जो भूतपूर्व प्रेसिडेंट होता है वो अपने आप रशियन राज, RajyaSabha यानी उनकी जो अपर हाउस है उसका परमानेंट मेंबर बन जाए, मतलब कि उनके तो जलवे कुछ अलग ही हैं। पेज 13 पे चले Economy. कल ही मैंने आपको बताया था कैसे एक इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड है, बैड लोन के सब सॉल्यूशन के लिए उसमें प्रावधान दिए गए हैं, लेकिन कोरोना के चलते वैसे भी बैड लोन्स बढ़ रहे हैं और उस कानून को 6 महीने के लिए सस्पेंड किया था। सस्पेंशन डेट 25 तारीख को ख़त्म हो रही थी तो वापस 3 महीनों के लिए सस्पेंड किया है। अभी ऐसी बॉल बाय बॉल कमेंट्री काम की नहीं, हमने हवा में एक स्टेटमेंट ही याद रखना चाहिए कि आत्मनिर्भर भारत में कंपनियों की मदद करने के लिए इस कानून को टेम्पररीली सस्पेंड किया गया। 6 महीने के लिए, 9 महीने के लिए, भाई वो डायनामिकली चेंजिंग इन्फॉर्मेशन है, मार्च महीने में पहुंचोगे तो वापस हो सकता है और 6 महीने के लिए एक्सटेंड हो जाए। तो बेसिक आइडिया होना चाहिए, एग्जैक्ट डेट्स में टाइम वेस्ट मत करो। दूसरे समाचार है, जैसे भारत में हमने कोरोना के बाद Economy को रिवाइव करने के लिए आत्मनिर्भर पैकेज अनाउंस किया करीब 20 लाख करोड़ से भी ज़्यादा रुपए। ऐसा ही अब अमेरिकी सरकार 900 बिलियन डॉलर का यूएस कोविड एड लाने वाले हैं। मुद्दा तो वही है कि अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस, बेरोजगारी भत्ता देंगे, टैक्स और सब्सिडी में राहत देंगे, कुछ नए हाईवे रोड कंस्ट्रक्शन का निर्माण करेंगे ताकि Economy वापस खड़ी हो।
अब स्वाभाविक है ऐसा कुछ होगा तो वहाँ के लोग ज़्यादा शॉपिंग करेंगे, उनको कुछ रोज़गार मिलेगा तो उसकी डिमांड बढ़ेगी, तो अन्य देशों से जो अमेरिका में एक्सपोर्ट होता है वो भी थोड़े बढ़ेंगे, तो हमको थोड़ी मदद मिल सकती है। अब ये तो एक दो लाइन में समझ में आ जाए ऐसी सिंपल इन्फॉर्मेशन है, इसमें भी इसने तो 300 वर्ड की कमेंट्री बनाई है, एक्सप्लेन सीरीज़ काम की नहीं। शेयर मार्केट के अप डाउन काम के नहीं। विप्रो ने मेट्रो एजी के साथ कुछ डील की है, बिजनेस जनरल नॉलेज हमारे लिए काम का नहीं। क्रूड ऑयल प्रोडक्शन में कमी आई है क्योंकि स्वाभाविक है लोग ट्रैवलिंग कम करते हैं तो डिमांड कम हुई, तो ऑयल बनाने वाले चाहे भारत में ऑयल का जो प्रोडक्शन हो रहा है या विदेशों में, वो सप्लाई भी रिस्ट्रिक्ट कर देंगे, वरना बेफिजूल में ऑयल और सस्ता हो जाए तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो प्रॉफिटेबल चीज़ नहीं। वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक आप जानते हैं एक चीज़ नहीं, उसमें पांच अलग अलग संस्थाएं हैं। उसमें एक संस्था है International Bank for Reconstruction and Development यानी IBRD, जो कि विकास के कामों के लिए देशों को, पर्टिकुलरली गरीब देशों को लोन में पैसा देता है। तो स्वाभाविक है भारत को भी देते होंगे। तो 500 मिलियन डॉलर का नया लोन दिया जा रहा है हाईवे कॉरिडोर बनाने के लिए राजस्थान, उत्तर प्रदेश वगैरह में। मैंने आगे भी आपको बताया था ये वर्ल्ड बैंक, ब्रिक्स बैंक या New Development Bank, Asian Infrastructure and Investment Bank, Asian Development Bank, African Bank, ये सब का तो काम ही है, वो प्रोजेक्ट में लोन देते रहेंगे, तो हर बार हमने वो तैयार करने की ज़रूरत नहीं। प्रोजेक्ट टाइटन, प्रोजेक्ट टाइटन के अंतर्गत Apple company self driving car बनाने वाली है और 2024 तक ऐसी सेल्फ ड्राइविंग कार आ जाएगी। तो अगेन एग्जैक्टली मुद्दा क्या है, हमने सिर्फ वन लाइन में याद रखना है, प्रोजेक्ट टाइटन मतलब सेल्फ ड्राइविंग कार के बारे में। ऐसा एक आध बार पहले एमसीक्यू आया था कि ये वाला प्रोजेक्ट वो किसका, गूगल का था या उसका उद्देश्य क्या था। So we need to be aware. कल भी हमने देखा था इलेक्ट्रिसिटी राइट ऑफ कस्टमर्स की twenty four by seven electricity मिले वगैरह, वो वापस ही उन्होंने 300 वर्ड की कॉमेंट्री बनाई है, काम की नहीं। पेज 14 स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स की टॉप बॉडी कौन सी है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आईसीसी। अगर भारत में वो टी ट्वेंटी का आयोजन करेंगे तो उसमें स्टेडियम में उनको जो भी टिकट सेल का पैसा मिलता होगा या उसका जो ब्रॉडकास्टिंग होता है अलग अलग टीवी चैनल पर उसके राइट्स, एडवर्टाइजमेंट के राइट्स, उनमें से उनको भारी रकम मिलती होगी और स्वाभाविक है उस पर कुछ ना कुछ भारत सरकार के टैक्स भी लगते होंगे। तो आईसीसी ये कह रहा है कि जितना भी हम पर टैक्स लगने वाला है वो सारी रकम बीसीसीआई वाले अपने बोझ पे ले ले और हमको तो पूरी रकम ही मिले, या फिर कि हमको सरकार से टैक्स की माफ़ी मिले। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम 2021 की टी ट्वेंटी टूर्नामेंट भारत में नहीं करेंगे, हम यूएई या किसी और देश में करेंगे। कि ये सब मतलब कुछ अभी काम का नहीं, लेट इट फाइनलाइज. इसके अलावा स्पोर्ट्स में और कुछ काम के समाचार नहीं। तो ये था बुधवार का न्यूज़पेपर।